हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से लेकर सिक्स नवंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और इस वीडियो में Sagittarius, Capricorn, Aquarius, Pisces यानी कि धनु, मकर, कुंभ, मीन राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें, तो देखिए tarot reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं queen of swords and emotional withdrawal. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स कहीं कॉन्ट्ररी से एनर्जीज की बात करते हैं, जहां एक कार्ड बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है, माइंड से चलने की बात करता है, डिटैचमेंट की बात करता है, वहीं दूसरा कार्ड इमोशनली लो फील करने की बात करता है, कहीं you know किसी चीज़ को लेकर मायूस होने की बात करता है, या ये भी कह सकती हूँ मैं कि जो भी चीज़ें आसपास हैं उनमें से कहीं एक you know dissatisfaction भी महसूस करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है। सरफेस लेवल के लिए अगेन आप बहुत डिटैचमेंट के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, कहीं आप खाम खा ही इमोशनल नहीं हो रहे हैं, सेंटिमेंटल नहीं हो रहे हैं, जो भी आप चाहते हैं उसी से रिलेटेड बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी रखते हुए दिख रहे हैं और उसी डायरेक्शन में आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। लेकिन देखिए जो भी सरफेस लेवल के लिए आप कर रहे हैं या जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है, कहीं डीपर लेवल के लिए वो सेटिस्फेक्शन, वो जॉय, वो हैप्पीनेस आपको नहीं दे पा रहा है। और एट टाइम्स क्या होता है ना कि सब कुछ हमारे आसपास बहुत बढ़िया होता है, फिर भी हमारा मन कहीं you know एक हैप्पीनेस, जॉय नहीं महसूस कर रहा होता है, या फिर भी वो चीज़ें हमें एक्साइट नहीं कर पाती हैं, वो चीज़ें कहीं वो सेटिस्फेक्शन हमें नहीं दे पाती हैं। तो देखिए कुछ Sagittarius के लिए ऐसा भी हो सकता है। और ओवरऑल के लिए देखिए अगेन मैं कहूँगी आपको जो रिक्वायर्ड है अपने गोल को करने के लिए आप वो कर रहे हैं। कहीं you know फिर से मैं कहूँगी लॉजिकली डील कर रहे हैं, इमोशन सेंटिमेंट्स को बीच में नहीं आने दे रहे हैं, लेकिन मन ही मन कहीं एक उदासी, कहीं एक you know emotionally लो आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of pentacles, And positive movement forward. तो देखिए पर्सनल फ्रंट में आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं चीज़ों से, लोगों से, या फिर इन जनरल भी एक मूवमेंट, एक प्रोग्रेस, एक ग्रोथ पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। पीछे किसी भी चीज़ पे अगर आप अटके हुए थे, बहुत ज़्यादा स्टक महसूस कर रहे थे, तो इस वीक आप उससे बाहर निकल रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट पर्सनल लाइफ से रिलेटेड एरियाज हो सकते हैं। कुछ के लिए जगह हो सकती है, यानी कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल कर रहे हैं, इस तरीके की मूवमेंट रह सकती है। कुछ के लिए देखिए आपका ही नेगेटिव थॉट प्रोसेस है या फिर कोई बिलीफ सिस्टम है, आप उसको छोड़ के आगे बढ़ना चाह रहे हैं। कुछ के लिए देखिए कोई इंसान हो सकता है, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, और देखिए जो भी मूवमेंट है कहीं वो पॉजिटिव रहती हुई दिख रही है, स्पेशली आपके लिए you know positive रह रही है। अगेन देखिए नटशेल में मैं कहूँगी आप जो भी मूवमेंट कर रहे हैं वो आपकी लाइफ में एक पॉजिटिव चेंजेस लेकर आए, पॉजिटिविटी लेकर आए, ये आप you know ख्याल रख रहे हैं, इस पे फोकस कर रहे हैं। बट इसी से ही रिलेटेड हो सकता है आप बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं या फिर एक से ज़्यादा काम कर रहे हैं, एक से ज़्यादा थॉट्स आपके माइंड में हैं और कहीं इनको आप बैलेंस करना चाह रहे हैं, जो कि थोड़ा सा इशू रह सकता है, थोड़ा सा चैलेंजिंग रह सकता है, लेकिन आप बहुत अच्छे से बैलेंस कर पा रहे हैं, आप बहुत अच्छे से चीज़ों को प्रायोरिटाइज कर पा रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए सिंपली लव का कार्ड है और बहुत क्लियर मैसेज है इस कार्ड का कि इस वीक आपने बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली हर चीज़ को डील करना है। लेकिन देखिए क्या होता है ना कि हमें बचपन से सिखाया जाता है कि सबसे बहुत प्यार से बात करो, सबके लिए बहुत you know एक लव अपने दिल में रखो या फिर उनको बहुत लव करो, लेकिन कोई भी हमें ये नहीं सिखाता है कि जितना इम्पोर्टेंट दूसरों को लव करना होता है उतना ही इम्पोर्टेंट खुद को भी लव करना होता है, खुद के लिए भी कंपैशनेट रहना होता है। तो इस वीक देखिए इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप खुद के लिए हार्ड ना हो, आप खुद के लिए you know एक अनलवेबल ना हो, या मैं कहूँगी कि खुद को आप लव करें, खुद को आप प्रायोरिटाइज करें, खुद के लिए आप कंपैशनेट रहें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि बाकियों को आप लव ना करें, लेकिन इन दोनों चीज़ों में बैलेंस आप ज़रूर मेंटेन करें। अगेन जितना आप दूसरों के लिए अच्छे हैं उतना ही आप खुद के लिए भी अच्छे ज़रूर रहें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of blue, all shades of green इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे।
तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of swords and passion ignited. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक जहां एक तरफ बहुत ज़बरदस्त एक एक्साइटमेंट, बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म किसी चीज़ के लिए रह रहा है, वहीं दूसरी तरफ आप कहीं आराम करने के मूड में दिख रहे हैं, कहीं you know एक रिलैक्सेशन वाले मूड में रहते हुए दिख रहे हैं। और ये सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि इस वीक आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट से एक ब्रेक लेना चाह रहे हैं, आप you know out of city जा रहे हैं, वेकेशन पे जा रहे हैं, या किसी भी तरीके से एक छुट्टी लेना चाह रहे हैं, एक ब्रेक लेना चाह रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी एक रिलैक्सिंग वाले मोड में रहना चाह रहे हैं और उसी के लिए ही आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, उसी के लिए ही बहुत ज़्यादा एक आपको एंथुजियाज्म हो रही है कि भाई अब आराम से you know आराम करेंगे, बहुत काम कर लिया पीछे। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई नई चीज़ आप शुरू करना चाहते हैं अपने वर्क, अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड, और उसके लिए कहीं आप बाकी सब चीज़ों से विड्रॉ करके माइंड में या फिर किसी भी तरीके से एक प्लानिंग करना चाह रहे हैं, एक स्ट्रेटेजी बनाना चाह रहे हैं, कहीं उसी से ही रिलेटेड आप और ज़्यादा चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, सोचना चाह रहे हैं, और इसीलिए कहीं बहुत एक्टिवली आप बाकी की चीज़ों में अपने आप को नहीं इन्वॉल्व कर रहे हैं। तो देखिए जो दो एक सिनेरियोज मुझे समझ में आ रहे हैं, मैंने आपको कहा है ओवरऑल प्रोफेशनल फ्रंट में अगर हम देखें तो जहां एक तरफ एक एक्साइटमेंट, एक एंथुजियाज्म किसी चीज़ के लिए रह रहा है, एक नई बिगनिंग या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ बहुत you know आप आराम करते हुए दिख रहे हैं, एक विड्रॉ चीज़ों से, लोगों से, सिचुएशन से करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं Ace of Wands and Universe. तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए कहीं नई बिगनिंग के कार्ड्स हैं, तो किसी तरीके की किसी लेवल पे कैसी भी एक नई बिगनिंग आप चाह रहे हैं या फिर हो रही है, जिसको लेकर बहुत एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट ओवरऑल ही इस वीक के लिए रहता हुआ दिख रहा है। पर्सनल फ्रंट के लिए देखें तो देखिए यूनिवर्स का कार्ड कहता है या तो आप out of the country travel करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, या फिर कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं या हो रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि यूनिवर्स की तरफ से बहुत एक सपोर्टिव एनर्जीज हैं, यूनिवर्स की तरफ से बहुत एक फेवरेबल एनर्जीज हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे, वो आपकी एंड हो रही है, नया फेज शुरू हो रहा है और उसको लेकर एक एक्साइटमेंट है, एंथुजियाज्म है।
और देखिए ये कंप्लीशन, ये एंडिंग सबके लिए डिफ़र करेगी। कुछ के लिए रिलेशनशिप में जो भी चीज़ें you know चल रही थी वो एक फ़ेज़ उन चीज़ों का एंड हो रहा है और नया फ़ेज़ आपके रिलेशनशिप में शुरू हो रहा है, नई एक बिगनिंग आपके रिलेशनशिप में हो रही है। कुछ के लिए हो सकता है किसी चीज़ को आप कंप्लीट कर रहे हैं, किसी चीज़ को एंड कर रहे हैं, वो कोई भी चीज़ हो सकती है। अगेन देखिए यहाँ पे मैंने आपको रिलेशनशिप का एग्जाम्पल दिया, वो कोई जगह हो सकती है, वो आपके माइंड का कोई थॉट हो सकता है, बिलीफ सिस्टम हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है। और ओवरऑल के लिए देखिए कहीं एक एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म इस वीक के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है और फिर से मैं कहूँगी एक नई बिगनिंग ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए डे ड्रीम्स एंड डिसीजन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप चाहते हैं अपने प्रोफेशनल या फिर अपने पर्सनल फ्रंट के लिए, आप सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं, आप विजन क्रिएट कर रहे हैं, आप कहीं you know planning कर रहे हैं, लेकिन कॉन्क्रीट स्टेप्स, कॉन्क्रीट मेजर्स उसको रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। या मैं कह सकती हूँ एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच आप नहीं ले रहे हैं या वो मिसिंग रह रही है। और अगर ऐसा आप भी पाएँ Capricorn, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए ख्वाब देखना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब तक हम एक्शन नहीं लेते हैं तब तक हम उन ख्वाबों को रियलिटी में नहीं कन्वर्ट कर पाते हैं। और हो सकता है कि इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड आपको कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस भी लेने हैं, आप नहीं ले पा रहे हैं, कहीं आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं। और अगर ऐसा भी आप पाएँ Capricorn, तो इस चीज़ को भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। तो देखिए नटशेल में गाइडेंस आपके लिए ये है कि एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच ज़रूर रखें, या मैं कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव ज़रूर लें, और अगर कोई भी डिसीजन चॉइस लेने की ज़रूरत है तो उसको भी आप ज़रूर लें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Capricorn आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए Aquarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of cups and temptation. और देखिए दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। जहां टेन ऑफ कप्स का कार्ड हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय की बात करता है, किसी तरीके की सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर की बात करता है, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग की बात करता है, वहीं टेम्पटेशन का कार्ड एक स्ट्रेस, टेंशन की बात करता है, या मैं कह सकती हूँ कि जो भी मिल रहा है उससे एक सेटिस्फेक्शन नहीं होने की बात करता है, और ज़्यादा चाहने की, और ज़्यादा you know होने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में स्पेसिफिकली रहता हुआ दिख रहा है। यानी कि देखिए सरफेस लेवल के लिए अगर हम देखें तो एक हैप्पीनेस है, जॉय है, जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, उनके साथ आपकी बॉन्डिंग अच्छी हो रही है, उनके साथ आपका रिलेशनशिप अच्छा हो रहा है। जैसे कि मैंने अभी बताया, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन आपके वर्क फ्रंट में हो रही है, किसी तरीके का गेट टुगेदर है जो आप इंजॉय कर रहे हैं, जहाँ पे ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग हो रही है। कुछ के लिए हो सकता है किसी प्रोजेक्ट पे या फिर किसी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे, वो इस वीक कंप्लीट हो रहा है, आप अपने लव्ड वंस के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं या फिर लव्ड वन की तरफ से एक अप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन मिल रही है। तो देखिए सरफेस लेवल के लिए एक हैप्पी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से ज़्यादा एक you know emotional satisfaction, एक इमोशनल बॉन्डिंग रहती हुई दिख रही है। लेकिन मन ही मन कोई चीज़ आपको परेशान भी कर रही है। और देखिए ये सब के लिए डिफर कर सकता है, लेकिन टेम्पटेशन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि जो भी मिल रहा है, जो भी हो रहा है, उससे कहीं वो सेटिस्फेक्शन नहीं हो पा रही है। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई और चाहिए, या कभी-कभी देखिए ये भी होता है Aquarius कि जब जो हम चाहते हैं हमें मिल जाता है, यानी कि ये एक हैप्पीनेस, एक जॉय होती है, तो एक फियर भी आ जाता है कि कहीं you know ये चीज़ हमारे हाथ से ना निकल जाए, या फिर कहीं ये ना हो कि ये चीज़ एंड हो जाए। एक अटैचमेंट हम महसूस करना शुरू कर देते हैं और फिर हम परेशान होते हैं। तो कुछ के लिए ऐसी भी एनर्जीज रह सकती हैं। फिलहाल के लिए देखिए यहाँ पर दोनों ही चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं और मैं आपको यही कहूँगी Aquarius कि जितना आप जो अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में इस वीक प्रोफेशनल फ्रंट में चल रही हैं उनके ऊपर फोकस करेंगे, उतना ही ये जो प्रेशर स्ट्रेस है इसको आप ओवरकम कर पाएंगे। और थोड़ा सा आप अपनी सेल्फ टॉक का भी ज़रूर ख्याल रखें। कोई भी नेगेटिव थॉट अगर आपको आए तो झट से आप उसको पॉजिटिव थॉट के साथ रिप्लेस करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं nine of pentacles and financial and material changes. और देखिए पर्सनल फ्रंट में भी कहीं मिक्स सी चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, जहां एक तरफ मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को आप बहुत इंजॉय कर रहे हैं, वहीं कहीं देखिए इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी रह रहे हैं। और ये भी सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में आप कोई बड़ी परचेज करना चाह रहे हैं या फिर आपने कोई बड़ी परचेज करी है, उसकी वजह से फाइनेंशियली थोड़ा सा आपका हाथ टाइट हो रहा है, थोड़ा सा मनी पैसे के बारे में आप सोच रहे हैं या मैनेज कर रहे हैं या उससे रिलेटेड इशू हो रहा है।
और कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस, उनसे आपको लग रहा है कि वो अटेंशन, वो लव या फिर वो केयर नहीं मिल रही है। किसी तरीके का एक रिजेक्शन किसी भी लेवल पे कुछ के लिए बहुत ही you know हल्का सा हो सकता है। अगेन मैं कहूँगी किसी भी लेवल पे रह रहा है, लेकिन देखिए जो भी है कहीं आप उससे परेशान नहीं हो रहे हैं, या मैं कहूँगी कि ये चीज़ें आपको अफेक्ट नहीं कर रही हैं। आप कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं, और अगर कोई आपके साथ है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप खुद की ही कंपनी एंजॉय कर रहे हैं। आप खुद के साथ you know एक बहुत इंजॉय चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ पे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी, उससे रिलेटेड आपको एक पॉजिटिव आउटकम मिला, उसको आप इंजॉय कर रहे हैं। तो ओवरऑल देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह रहे हैं, पर इन चीज़ों को आप अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं। आप बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन तरीके से, आप बहुत ज़्यादा एक कंट्रोल्ड वे में पॉजिटिव चीज़ों को पर्सनल फ्रंट में देख रहे हैं, उनको एंजॉय कर रहे हैं, और कहीं आप इंडिपेंडेंटली ही चीज़ों को करना चाह रहे हैं। अपनी किसी भी चीज़ के लिए आप किसी के ऊपर भी बियॉन्ड द पॉइंट डिपेंड नहीं होना चाह रहे हैं, नहीं हो रहे हैं। फिर चाहे वो आपकी इंजॉयमेंट हो, फिर चाहे you know खुद की कंपनी हो, फिर चाहे कुछ भी चीज़ हो। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए नर्चर का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप अपनी लाइफ में चाहते हैं, चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो, चाहे वो आपका पर्सनल फ्रंट हो, बहुत इंपॉर्टेंट है कि उस चीज़ को आप नर्चर करें। देखिए जब हम बीज बोते हैं तो एकदम से पौधा नहीं निकलता है, या फिर मैं कहूँगी जब तक हम उसको नर्चर नहीं करते हैं, उसको पानी नहीं देते हैं, खाद नहीं डालते हैं, उसको सनलाइट नहीं मिलती है, तब तक वो बीज पौधे में नहीं कन्वर्ट होता है। तो इसी तरीके से थोड़ा सा सब्र रखने की ज़रूरत है, थोड़ा सा लव, केयर, नरिश उस चीज़ को करने की ज़रूरत है, नर्चर उस चीज़ को करने की ज़रूरत है। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि सेल्फ को ज़रूर प्रायोरिटाइज करें, सेल्फ लव, सेल्फ केयर को ज़रूर आप प्रैक्टिस करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए लियो साइन का कार्ड है, और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Pisces आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of cups and recognition and reward. और देखिए रिकग्निशन एंड रिवॉर्ड का कार्ड बहुत ही क्लियरली किसी पॉजिटिव रिजल्ट, किसी पॉजिटिव आउटकम के मिलने की बात करता है। जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं या फिर आपके आसपास हैं, उनकी तरफ से एक रिकग्निशन, एक अप्रिसिएशन भी मिलने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है। यानी कि देखिए मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल, मनी, पैसे से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके का एक गेन, एक फ़ायदा भी काफ़ी सारे Pisces के लिए रह रहा है। या फिर जो भी इस वीक हो रहा है आपको ऐसे लग रहा है कि आगे you know आपको एक फ़ायदा हो सकता है। लेकिन देखिए किसी चीज़ को लेकर Pisces आप थोड़े से you know emotional हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं और कहीं एक इमेच्योर बिहेवियर भी या तो आपका या फिर आपके वर्क फ्रंट में किसी का रह रहा है। और अगर ऐसा आप पाएँ Pisces तो इस चीज़ का ख्याल रखें। या मैं कहूँगी कि कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात करे बगैर आप ना करें। किसी ईमेल, मैसेज, फ़ोन कॉल का अगर वेट कर रहे थे तो वो भी इस वीक मिलता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the star and spiritual strength. और देखिए स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ का कार्ड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले पर्सनल फ्रंट में इस वीक रहने की बात करता है। लेकिन Pisces आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी से चीज़ों को डील कर रहे हैं। जो भी इश्यूज हैं आप उनसे बिल्कुल भी परेशान नहीं हो रहे हैं। आप कहीं you know बहुत क्लैरिटी रखते हुए दिख रहे हैं। बहुत ज़्यादा you know इस चीज़ की एक अंडरस्टैंडिंग आपके लिए रहती हुई दिख रही है कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या डायरेक्शन लेनी है। और बहुत एक you know hopeful आप चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। कहीं एक उम्मीद आप नहीं खोते हुए दिख रहे हैं। और Pisces जब तक you know हम होपफुल होते हैं, जब तक हम उम्मीद नहीं खोते हैं, तब तक हमारे उस चीज़ को पाने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। एक्चुअली में देखिए हम किसी भी चीज़ को तब खोते हैं जब हम उम्मीद खोते हैं। तो I am very happy कि इस वीक एक पॉजिटिव एटीट्यूड पर्सनल फ्रंट में आपका रह रहा है, इसके बावजूद कि छोटे मोटे इश्यूज रह रहे हैं। और देखिए छोटे मोटे इश्यूज भी सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ पे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी, इस वीक एक पॉजिटिव रिजल्ट आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, नहीं मिल रहा है, तो मन ही मन you know एक थकावट, एक एग्जॉशन सा आप महसूस कर रहे हैं कि भाई आपने इतना एफर्ट किया, आपने इतनी कोशिश करी और उस तरीके का एक रिजल्ट आपको नहीं मिला। लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि आप गिव अप नहीं कर रहे हैं, आप बहुत होपफुल होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं। अगेन देखिए एक पॉजिटिविटी रखते हुए दिख रहे हैं। और जब ऐसा हमारा एटीट्यूड चीज़ों को लेकर होता है तो डेफिनेटली हमें सक्सेस मिलती है, या मैं कहूँगी हमें सक्सेस मिलने से कोई भी नहीं रोक पाता है।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए मैनिफेस्ट का कार्ड है। तो देखिए, जो आपकी एनर्जीज हैं वैसी ही आप लोगों के लिए गाइडेंस भी है। ये कार्ड आपको और ज़्यादा रिमाइंड कराता है कि जो भी आप अपने लिए चाहते हैं डेफिनेटली आप उसको अचीव कर सकते हैं, क्योंकि हम सब के अंदर वो एक पावर है, बहुत ज़बरदस्त पोटेंशियल है हर चीज़ को रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है, यानी कि जो हम सब के अंदर एक बहुत ज़बरदस्त पोटेंशियल है, पावर है, मैजिकल एनर्जीज हैं, उनको आपने ज़रूर you know मैं कहूँगी अप्लाई करना है, या फिर उनका एक ख्याल रखना है, उनके लिए एक अवेयरनेस आपने रखनी है। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है, डेफिनेटली अगर आप ऐसी एनर्जीज में रहेंगे, बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस खुद पे, जिस गॉड को मानते हैं उन पे रखेंगे, एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे, तो आप उस चीज़ को भी ज़रूर अचीव कर पाएंगे जो भी आप चाहते हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Sagittarius साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।